भाजपा की परिवर्तन यात्रा के समापन कार्यक्रम में प्रधानमंत्री narendra modi ने विशाल जन समूह को संबोधित किया। इस दौरान पीएम मोदी ने कांग्रेस पर तीखा हमला भी बोला। भले ही छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान अभी तक नहीं हुआ है, पर भाजपा पूरी तैयारी के साथ प्रदेश में अपना प्रचार प्रसार कर रही है। छत्तीसगढ़ परिवर्तन यात्रा के समापन कार्यक्रम में प्रधानमंत्री narendra modi बिलासपुर पहुंचे। साइंस कॉलेज मैदान में उमड़े जनसैलाब को संबोधित करते हुए मोदी ने कहा कि जब तक प्रदेश में रमन सिंह की सरकार थी, तेजी से गरीबों को पक्के मकान मिल रहे थे, पर कांग्रेस की सरकार बनते ही सारे काम रुक गए। प्रदेश में फिर भाजपा सरकार आएगी तो कैबिनेट की पहली बैठक में ही ये तय कर देंगे कि जल्द से जल्द बचे हुए लोगों को पक्के मकान मिल जाए। कार्यक्रम में प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह भी मौजूद रहे।
छत्तीसगढ़ में जब तक रमन सिंह की सरकार थी तो यहां भी हम तेजी से गरीबों के घर बना रहे थे, लेकिन जैसे ही यहां कांग्रेस की सरकार बनी तो वो उसमें घोटाले तलाशने लगे, कटकी कैसे करे खोजने लगे। लेकिन मोदी ने ऐसा पक्का कर दिया है, सीधा पैसा उस घर में जाता है तो उनको बड़ी मुश्किल हो रही है कि कुछ मिलता नहीं है तो काम क्यों करें। और ये क्या कर रहे हैं मैं आपको बताना चाहता हूं, ये नहीं कर रहे हैं। और मैं आज आपको एक वायदा करना चाहता हूं, यहां भाजपा सरकार बनने के बाद कैबिनेट का पहला फैसला, ये लिख रखिए, भाजपा की सरकार छत्तीसगढ़ में बनने के बाद पहला फैसला गरीबों के पक्के घर जो भी बाकी है सारे के सारे तेज गति से पूरे करके हर गरीब को पक्का घर दिया जाएगा।
आप देख रहे हैं dakhal news.